हेलो दोस्तों, welcome to electronic study. स्वागत है आप सभी का। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी आगामी जो आने वाली जो परीक्षाएं हैं सीटीईटी या फिर आप यूपीटीईटी की बात कर लें, ऐसे में आपका जो English सेगमेंट है यहाँ पर हम शुरुआत कर रहे हैं अपने 500 one liner bullet one liner के बारे में। ये आपका English सेगमेंट से 500 क्वेश्चंस का जो Bullet One Liner होगा उसका ये फर्स्ट पार्ट है। आप लोगों को मैं बता दूँ, आज शाम को 7 बजे अनअकैडमी पर, रात में 10 बजे अनअकैडमी पर एक एक घंटे की आपकी फ्री में लाइव क्लासेस होंगी सीडीपी और हिंदी की। तो आप लोग अनअकैडमी पर जाकर के महेश मिश्रा सर्च करके मेरी प्रोफाइल के नीचे से आप उसे वहाँ पर एनरोल कर सकते हैं, या फिर मैं टेलीग्राम पर लिंक भेज दूंगा, आप वहाँ से सीधे एनरोल कर सकते हो। दूसरी सबसे बड़ी चीज़, आप थर्ड सेमेस्टर या अगर फोर्थ सेमेस्टर में हैं तो पीडीएफ फाइल्स अवेलेबल हो गई हैं। Electronic Study आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे, वहाँ से गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी सॉरी Electronic Study जो लर्निंग एप्लीकेशन है, एक तरीके से एंड्रॉयड ऐप है, उसको आप डाउनलोड करके वहाँ से चीज़ों को पढ़ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी। दोस्तों, पहला सवाल लिखा हुआ है इसमें सेंटेंस के बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे दी सेंटेंस, और यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि आप कैसे परिभाषित करोगे एक वाक्य को। A group of words containing a subject and a verb that express a statement or a question etc. कहने का मतलब ये है, हिंदी में भी लिखा हुआ है, शब्दों का समूह ही वाक्य कहलाता है, या फिर हम इसी को थोड़ा सा हिंदी में कर देते हैं अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, मतलब शब्दों का समूह, कंटेनिंग अ सब्जेक्ट, जो कि एक सब्जेक्ट यानी कर्ता को जो है कंटेन करता हो, अपने में शामिल करता हो या रखता हो, एंड अ वर्ब, एक वर्ब को यानी क्रिया को रखता हो, and that express a statement, जो कि एक कथन को जो है एक्सप्रेस करता हो या फिर किसी सवाल को। ऐसे में आप इसे वाक्य कह देते हो। लिखा है शब्दों का समूह ही वाक्य कहलाता है जिसका एक मतलब निकलता हो। मीन टू से आप उसे ही बोलोगे एक जो कई सारे आपको आपको देखिए सीधी सी बात है, कई सारे लेटर्स बन करके मिल करके एक वर्ड बनाते हैं, कई सारे वर्ड मिल करके एक सेंटेंस बनाते हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे आप हिंदी में बात करते हो। हिंदी में क्या करते हो, कई सारे अक्षर, कई सारे वर्ड मिल करके एक शब्द बनाते हैं और वही कई सारे शब्द मिल करके एक वाक्य बनाते हैं। ओके, तो ये बिल्कुल वैसा ही है आपका, जिसके द्वारा पूर्ण भाव को व्यक्त किया जा सके। मतलब ऐसे वाक्य आपको या ऐसी कुछ शब्दों के समूह मिले जिनसे एक कुछ भाव निकल करके सामने आए, उन्हें आप वाक्य या फिर सेंटेंस कह देते हो। आशा करते हैं यहाँ से वाक्य सेंटेंस का मतलब आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दूसरा सवाल इसमें लिखा हुआ है आपका, सेकंड क्वेश्चन है, A sentence is generally defined as word or group of word that expresses a thorough idea by giving a statement, order or asking a question or exclaiming. आपको मैं बता दूं, हिंदी में मैं इसको समझा देता हूं। Generally defined as a word, आप जनरली डिफाइन करते हो एक शब्द के तरीके से या फिर शब्दों के समूह के तरीके से, जो कि एक्सप्रेस करता है अ थॉरो आइडिया। थॉरो मतलब होता है पूरी तरीके से, कंप्लीटली, फुल्ली। ओके, किसी आइडिया विचार को बाय गिविंग ए स्टेटमेंट और ऑर्डर, किसी स्टेटमेंट या वक्तव्य या कथन को दे करके या आदेश दे करके या फिर सवाल पूछ करके या फिर विस्मयादिबोधक चिन्हों के द्वारा। तो ऐसे में जहां ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिले वही समझिए आप वाक्य है। Third sentence part of sentence, यानी कि अगर आप एक सेंटेंस या वाक्य के बारे में बात करते हो तो उसके कितने अंग होते हैं। वाक्य के अंग के बारे में बात करोगे तो दो देखने को मिलते हैं, एक आपका सब्जेक्ट होता है जिसे आप कर्ता कहते हो और दूसरा है आपका प्रेडिकेट। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, ये कर्ता और विधेय करके आप बोल देते हो इसे, ठीक है, हिंदी की जब आप बात करते हो। आगे इसमें बात करते हैं हम नेक्स्ट, जो चौथा लिखा हुआ है सब्जेक्ट यानी उद्देश्य और प्रेडिकेट को हम विधेय कहते हैं। जी हाँ, आप इसे उद्देश्य विधेय या फिर कर्ता विधेय कुछ भी कह सकते हो। उद्देश्य का मतलब ही होता है सब्जेक्ट और सब्जेक्ट का हिंदी अर्थ जो है कर्ता है। ओके, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। उद्देश्य सब्जेक्ट इक्वल टू कर्ता इक्वल टू उद्देश्य, ऐसे आप समझो। और प्रेडिकेट जो होता है उसे आप विधेय बोलते हो। अभी हम विद एग्जाम्पल समझ लेंगे कि चीज़ें हैं क्या। दोस्तों बिल्कुल एज it is जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, आपके इस समय नोट्स आपको दिख रहे हैं, ऐसे ही नोट्स आपको उसी electronic study Android app पे प्रोवाइड कराए जाएंगे। सैम्पल पेपर्स होंगे आपके जो है उसी के अकॉर्डिंग, और वहाँ से चीज़ों को आप पढ़ सकते हो। वहाँ से आप पीडीएफ को परचेज़ भी कर सकते हो अगर आप चाहे तो। जल्दी ही उसकी अवेलेबिलिटी वहाँ पर शुरू कर, अ, की जाएगी आपके ctet और uptet के लिए। यहाँ पर, अ, जो पांचवा लिखा हुआ है, लिखा है वाक्य बनाते समय है क्या कुछ चीज़ें हम ध्यान देते हैं। हम किसी व्यक्ति वस्तु का नाम लेते हैं। सेकंड है उस व्यक्ति या वस्तु के बारे में कुछ कहते हैं। दो चीज़ें हैं। वाक्य बनाते समय दो चीज़ों का ध्यान देते हो या देते हो आप जो है, किसी व्यक्ति वस्तु का नाम लेते हो और उसके बारे में कुछ कहते हो। ओके, यही चीज़ें लिखी हुई हैं। मतलब पहला जब आप बात करोगे यानी सब्जेक्ट वाली बात हो गई, और दूसरी चीज़ क्या है, विधेय को बता रही है। क्या है इसमें, सब्जेक्ट को और ये विधेय यानी प्रेडिकेट को बता रही है, यही यहाँ पर समझाया गया है। सिक्स पॉइंट लिखा हुआ है, हमारे पास ऐसा उद्देश्य यानी कि सब्जेक्ट होना चाहिए जिसके विषय में हम कुछ कह सकें और उस उद्देश्य के विषय में कुछ व्यक्त करें। ठीक है, एक ऐसा उद्देश्य या सब्जेक्ट एक ऐसा कर्ता होना चाहिए जिसके विषय में हम कुछ कह सकें और उद्देश्य के विषय में कुछ व्यक्त कर सकें। मतलब उसी सब्जेक्ट के उसमें अगर आप कुछ व्यक्त कर रहे हो, कुछ कह रहे हो, तो ऐसे में वो आपका प्रेडिकेट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम इसमें सात नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे, वह भाग जो उस व्यक्ति या वस्तु का उल्लेख करे जिसके विषय में हम विवरण देते हैं, तो उस, उस वाक्य का उद्देश्य या सब्जेक्ट कहते हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा। मतलब जिस भी व्यक्ति या वस्तु के बारे में आप उद्देश्य सॉरी उल्लेख कर रहे हो, जिसके बारे में आपको विवरण देना है। जैसे आपने बोला, मैंने बोला Mahesh is a good boy, ठीक है, Ram is a good boy, तो राम क्या है, आप बता रहे हो वह एक अच्छा लड़का है, तो किसके बारे में उल्लेख कर रहे हो, राम के बारे में। तो राम क्या हो जाएगा, उद्देश्य, यानी कि यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा, यानी यहाँ पर वो करता है। ओके, विवरण तो आप उसी के बारे में दे रहे हो ना कि इज़ अ गुड बॉय, तो जब विवरण जिसके बारे में दे रहे हो वो आपका उद्देश्य या फिर सब्जेक्ट कहलाता है। ऑन the other hand वह भाग जो उद्देश्य के विषय में कुछ बताए उसे आप विधेय कहते हो। उद्देश्य क्या आपका, कर्ता क्या आपका, राम, ठीक है। अब राम के विषय में बता रहे हो कि वह एक अच्छा लड़का है, तो ऐसे में ही आ, Ram is a good boy, तो राम तो आपका जब कर्ता हो गया, यानी कि आपका उद्देश्य हो गया, यानी आपका सब्जेक्ट हो गया, तो बचा कौन, is a good boy. Is a good boy पूरा पूरा आपका प्रेडिकेट हो जाएगा। आगे देखते हैं अभी उदाहरणों के माध्यम से और अच्छे से आपको समझ में आएगा। यहाँ पे इसमें लिखा है आपका a subject is the person और thing that is doing an action और the person और thing that is the focus of the sentence, that focuses on the sentence, या ऐसे आप बोल सकते हो, हम uh, इसको हिंदी में आपको समझा देते हैं। A subject is the person और थिंग, मतलब जो सब्जेक्ट करता है वो कोई आपका व्यक्ति या वस्तु हो सकता है, that is doing an action, जो कि एक एक्शन कर रहा होता है, और the person और थिंग, या कोई व्यक्ति या वस्तु हो, ऐसा हो सकता है, that is focus, मतलब focus of the sentence, sorry बिल्कुल सही है, that is the focus of the sentence. कहने का मतलब ये है उस वाक्य का जो एक फोकस पॉइंट हो, मतलब ध्यान उसी पर जाए, सबसे मेन पॉइंट हो जो। ओके, ये है नौ नंबर यहाँ पे। आगे देखते हैं दस नंबर नेक्स्ट आपका जो है, the predicate of the sentence is the part of that contains the action. मतलब जो प्रेडिकेट होता है इसको English में बिल्कुल वैसा ही बताया गया है जो कि एक्शन को कंटेन करता है, ठीक है, वो उसे आप प्रेडिकेट बोल देते हो। यहाँ पर इलेवन में आपका लिखा हुआ है एग्जाम्पल, ही पेंट्स पोस्टर्स। ही क्या है आपका नाउन या प्रोनाउन, यहाँ पर प्रोनाउन है आपका, आपने मान लिया सब्जेक्ट है वो आपका, इसी को आप क्या कह देते हो कि उद्देश्य है, यही आपका करता है। Points, sorry paints posters, paints posters पूरा पूरा आपका प्रेडिकेट में आएगा। वहीं पे जब आप प्रेडिकेट में देखोगे तो मित्र प्रेडिकेट में वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, कोई हेल्पिंग वर्ब उसमें लग रहा है, इज वगैरह है, जो भी चीज़ें हैं वो सारी आती हैं उसमें, मतलब वो प्रेडिकेट के अंदर आएंगी। तो पेंट्स इसमें क्या देखने को मिलेगा, एक क्रिया है कि पेंट कर रहा है, और पोस्टर क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। ओके, चलिए अब थोड़ा जब वर्ब की बात आई है तो वर्ब को डिफाइन कर दिया गया है जिससे आपको जो है समझने में दिक्कत ना हो।
A verb is that word that expresses with that action is. कहने का मतलब ये है जब कहीं कोई क्रिया हो रही हो, कोई एक्शन हो रहा हो, मतलब आप ये कहें जहाँ कोई कार्य हो रहा हो, जहाँ कोई फंक्शन वर्क हो रहा हो, एक तरीके से वर्क बोलोगे आप एक तरीके से, तो वही आपकी क्रिया कहलाती है। अब यहाँ पर वो पेंट कर रहा है ना पोस्टर को, तो ऐसे में क्या होगा, यहाँ पर जो पेंट है, पेंट्स करके लिखा है, वो वर्ब या फिर क्रिया होगी। जैसे तेरह नंबर में आपका सब्जेक्ट प्रेडिकेट के एग्जाम्पल में है the man is a good person, तो the man और यहाँ पर इज़ अ गुड पर्सन, ये पूरा पूरा इज़ अ गुड पर्सन आपका वो प्रेडिकेट होगा। ओके, दी मैन आपका सब्जेक्ट में आएगा, इज़ अ गुड पर्सन जो प्रेडिकेट में आएगा। अब इसमें हेल्पिंग वर्ब है, गुड पर्सन ऑब्जेक्ट है आपका, वो आप अलग अलग फाइंड आउट करोगे फिर इसमें। ओके दोस्तों, काइंड्स ऑफ सेंटेंस की अगर बात की जाए तो चार प्रकार के सेंटेंस होते हैं। यहाँ पर चार प्रकार के जो वाक्य हैं वो कुछ कुछ इस प्रकार से हैं। सिंपल सेंटेंस इन्हें डिक्लेरेटिव भी बोलते हैं, हिंदी में विवरण या निश्चयात्मक वाक्य लिखा हुआ है। दूसरा आपका क्वेश्चन है, इंटरोगेटिव, जिसे आप प्रश्नवाचक वाक्य बोलते हो। तीसरा जो है वो है कमांड और इम्परेटिव सेंटेंस, जिसे आज्ञा, प्रार्थना या विनय बोधक जो बोलते हैं वाक्य। And the fourth one is exclamatory sentence, यानी विस्मयादि बोधक वाक्य। आपको मैं बता दूं जो वन लाइनर यहाँ पर प्रिपेयर मैं कर रहा हूँ बाइलिंगुअल है। आप किसी भी सब्जेक्ट को लेकर के बात करो, सीडीपी है, ईवीएस है आपका, English है, सब मैंने बाइलिंगुअल किया हुआ है। English में अगर मैं उदाहरण सॉरी डेफिनेशन अगर मैं लिख रहा हूँ तो मैं हिंदी में भी उसको लेकर के समझाया हुआ हूँ। आपने अभी ऊपर देखा होगा सब्जेक्ट प्रेडिकेट को लेकर के। तो आपको जो English है नहीं बिल्कुल से समझ में आ रही है या English वाले हैं हिंदी में है, जो भी चीज़ें हैं दोनों लोग पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इसीलिए द्विभाषी उसमें जो है बाइलिंगुअल चीज़ों को मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ। सिक्सटीन नंबर में है कि ये वाक्य जो विवरण दें या निश्चयात्मक हों, ध्यान दीजिएगा, जो मतलब निश्चयात्मक, जब आप निश्चयात्मक बात करते हो मतलब मैं सिंपल और डिक्लेरेटिव सेंटेंस की बात कर रहा हूँ। जैसे Mahesh sat on a wall, बैठा है, ऐसे करके अगर आपने बोला, मतलब बैठा ऐसे करके आप बोलोगे, अगर सैट है, सिट का आपका जो नेक्स्ट फॉर्म होगा वर्ब का वो है, तो यहाँ पर निश्चय है, ये चीज़ डेफिनेट है कि वो बैठा है। जो वाक्य प्रश्नवाचक हो वो प्रश्नवाचक उसमें आएंगे, जैसे वेयर do you live, तुम कहाँ रहते हो। ऐसे ही जब जब डिक्लेरेटिव की बात करते हो सत्रह नंबर में tell information and tell information and makes a statement ends with full stop. मतलब कहने का ये है जो डिक्लेरेटिव सेंटेंस होते हैं वो इन्फॉर्मेशन के बारे में बताते हैं, ठीक है, एक सेंटेंस एक स्टेटमेंट बनाते हैं और एक फुल स्टॉप के साथ में एंड होते हैं ये। ही इज़ ऑलवेज रेडी, वो हमेशा तैयार रहता है। She is a beautiful girl, वह एक सुंदर लड़की है। अठारह नंबर में क्या है, इंपरेटिव सेंटेंस की जब आप बात करते हो उन्हें अनिवार्य बोलते हैं। It gives a command, command command और आस्क रिक्वेस्ट, एक कमांड देता है एक तरीके से, या फिर किसी रिक्वेस्ट को जो है रिक्वेस्ट करता है, जैसे don't go very fast, sorry far, मतलब ज़्यादा दूर मत जाओ। ये एक कमांड है, एक जो है आदेश दिया गया है और इसे अनिवार्य है ये चीज़, इंपरेटिव इसीलिए बोलते हैं। इंपरेटिव का मतलब ही मैंने अनिवार्य लिख रखा है कि आपको समझने में आसानी हो। इंटरोगेटिव सेंटेंस की बात है, it asks a question, question पूछता है and ends with a question mark, जैसे where who are you, where is my book, तुम कौन हो या मेरी किताब कहाँ है, आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। बीस नंबर में लिखा हुआ है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस की जब आप बात करते हो, एक्सप्रेसेस स्ट्रॉन्ग इमोशन और फीलिंग, ये विस्मय संबंधी होते हैं। एक्सक्लेमेशन का मतलब ही होता है विस्मय, ओके, विस्मय। तो एक्सप्रेसेस स्ट्रॉन्ग इमोशन और फीलिंग मतलब आपके स्ट्रॉन्ग इमोशंस को, जो आपके भावावेग मनोवेग हैं उनको जो है रिप्रेजेंट करता है, फीलिंग जो आपके हैं उनको, ठीक है, भाव जिनको आप कह लोगे तो बोलोगे what a beautiful day, जैसे बोलो ना what a beautiful day लोग बोलते हैं, मतलब क्या बढ़िया सा दिन है, ऐसे करके जब आप बोलते हो ना, तो ऐसे में यहाँ पर देखिए एक्सक्लेमेशन मार्क आगे लगा हुआ है। दोस्तों ये था जब आप बात करते हो आपकी Bullet One Liner के बारे में, आपके CTET/Uptet के लिए English सब्जेक्ट से आपके Part 1 में। फिलहाल इस वीडियो में हम यहीं पर रुकते हैं। आप लोग electronic study Android application डाउनलोड कर लीजिएगा। फोर्थ और थर्ड सेमेस्टर की पीडीएफ फाइल्स अवेलेबल हो गई हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, यहाँ से इन तीन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अपने आप को अपडेटेड रखने के लिए। ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाने के बाद सेलेक्ट ज़रूर करें। जल्दी मिलते हैं। Thanks for watching.